अरे भाई ये कैसा इंश्योरेंस वाला है, शरीर का एक एक पार्ट का भाई ये बीमा कर देता है, जहां की आप सोच भी नहीं सकते वहां का तो ये सबसे पहले बीमा करके बैठा रहता है। तो फाइनली यहाँ पे बीमा बाबू वेब सीरीज हम लोगों को देखने को मिल गई। आज इसका पार्ट वन रिलीज हो चुका है और पार्ट वन मैंने देखकर कंप्लीट किया। अब इस पार्ट वन में मुझे क्या अच्छा और क्या बुरा देखने को मिला, सीरीज आपके लायक है या फिर नहीं, यही मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो हेलो एंड स्वागत है आप सभी का। अगर आपके पास एक ठोस वजह है तो आप किसी भी इंसान को अपने पैरों के नीचे गिरा सकते हो। ये हम लोगों को बीमा बाबू ने करके दिखाया है। जिस तरीके से जयश्री गायकवाड़ को ब्लैकमेल सीरीज में ये कर रहे थे, ये एपिसोड देखकर मजा आया। सीरीज की स्टोरी गाइज कहीं ना कहीं काफी अच्छी जा रही है, लेकिन वही बात रह गई सीन की, तो सीन आप लोगों को इस सीरीज में उतने ज्यादा खास देखने को नहीं मिलते। आई I mean mean, जिस तरह की उम्मीद हम लोगों ने सीरीज के रिलीज होने से पहले की थी, उस तरह की उम्मीद सीरीज में नहीं जागी। सीरीज में आप लोगों को ढेर सारी एक्ट्रेस देखने को मिलती है, लेकिन भाई सीरीज एक हद तक मजा देती है, जितना मजा देना चाहिए इस सीरीज को उतना नहीं मिल पाता। सीरीज में हम लोगों को तीन एक्ट्रेस देखने को मिली। चलो अभी रितु राय के बारे में हम लोग बात नहीं करते, क्यों? क्योंकि वो अभी तक हम लोगों को दिखाई नहीं गई है। लेकिन जयश्री यहाँ पे थी और एक नई एक्ट्रेस भी हम लोगों को देखने को मिली थी। दोनों ने ठीक ठाक तरीके से काम किया। सीन इनके और भी अच्छे होते तो सीरीज और भी ज्यादा मजा देती। और एक सबसे आखिरी वो है सीरीज की डबिंग। डबिंग यहाँ पे भाई उतनी अच्छी तरीके से नहीं की गई है, क्या पता ये लोग डबिंग पर फोकस क्यों नहीं देते। सीरीज को आज वेडनेसडे के दिन रिलीज कर दी गई है हंटर्स के ऐप पर, और अभी आप लोगों को इस पार्ट वन में तीन एपिसोड देखने को मिलते हैं, जिसकी टाइम ड्यूरेशन 21 से लेकर 23 मिनट के बीच आप लोगों को करके दिखाई जाएगी। अभी हम लोग गाइस थोड़ा वेट करेंगे, अभी हम लोग इस सीरीज के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इसका पार्ट टू हम लोगों को देखने को नहीं मिला है और पार्ट वन उतना ज़्यादा खास नहीं थी, इसीलिए मैं आप लोगों को अभी देखने को इस सीरीज़ को नहीं कहूँगा। अभी सीरीज़ में रितु राय बाकी हैं, देखते हैं उनका क्या होता है। तो जैसे ही पार्ट टू रिलीज हो जाता है तो फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा सीरीज़ आपके लायक है या फिर नहीं। तो बस ये था वो रिव्यू जो मैं आप लोगों को देना चाहता था।